हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है artistic Soul चैनल में। आज का ये video एक रिक्वेस्टेड video है जो भेजा है फन विद अनवी ने। तो अनवी की रिक्वेस्ट पे Mouldit Clay बनाना स्टार्ट करते हैं। मार्केट में मिलने वाले इस 50 ग्राम के पैकेट का प्राइस है ट्वेंटी फाइव रुपीज़। एक किलो की बात करें तो ये लगभग 500 का पड़ता है, जो काफ़ी महंगा है। आज मैं ये पाँच सौ रुपये वाला मात्र आपको पचास रुपये में बनाकर दिखाऊंगी, जिससे आपकी साढ़े चार सौ रुपये की बचत होगी। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए आपको चॉक पाउडर की ज़रूरत पड़ेगी। ये किसी भी हार्डवेयर शॉप पे बहुत ही आसानी से मिल जाता है। ये अवेलेबल ना हो तो आप पीओपी भी ले सकते हैं। इसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगी इस फेविकॉल की, जो कि फर्नीचर को पेस्ट करने के लिए यूज़ होता है। पेपर वाला प्लेन फेविकॉल ना लें। अब इसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगी एक्रेलिक कलर की। ब्लैक एंड वाइट कलर के दो मैंने एक्रेलिक कलर यहाँ लिए हैं, आप वाटर कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हमें एक टिश्यू पेपर चाहिए जिसे हम पेस्ट बनाकर इसमें डालेंगे। लास्ट में हमें चाहिए वैसलीन और ऑयल। आप कोई भी ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। अब clay बनाने से पहले हम थोड़ी सी तैयारी करके रखेंगे। इसके लिए पहले हमें टिश्यू पेपर लेना है। मैंने यहाँ हाफ टिश्यू पेपर लिया है और पानी से भरे इस बोल में मैं इसके छोटे-छोटे पीस कट करके डाल रही हूँ। आपको भी इसी तरह से छोटे-छोटे पीस इसमें डालने हैं। आप इसे भिगो के रखेंगे लगभग एक से दो घंटा, जब तक ये पूरी तरह से गल ना जाए। वैसे आप अगर टिश्यू पेपर ना लेना चाहें तो आप प्लेन पेपर या न्यूज़पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और चाहें तो इसे थोड़ा सा ग्राइंड करके इसकी पतली पेस्ट बना सकते हैं। टिश्यू पेपर को भिगोने के बाद अब हम clay बनाना स्टार्ट करते हैं। हम इस बोल में अब चॉक पाउडर डालेंगे। मैंने यहाँ लगभग छः से सात चम्मच फ़िलहाल चॉक पाउडर लिया है। ये चॉक पाउडर आपको किसी भी शॉप पे मिल जाएगा। इसके बाद हमें लेने हैं कलर, जिन्हें पहले हम डाइल्यूट करेंगे। लगभग एक चम्मच के बराबर मैं यहाँ वाइट एक्रेलिक पेंट ले रही हूँ और उसमें एक से दो बूंद ब्लैक कलर की डालूंगी ताकि इसका थोड़ा सा ग्रे शेड आ जाए और इसे डाइल्यूट करके मैं चॉक पाउडर में मिला दूंगी। क्योंकि मार्केट में मिलने वाले Mouldit Clay का कलर भी ग्रे होता है, इसलिए मैंने यहाँ पर इस ग्रे कलर को बनाया है। वैसे ये स्टेप बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप इस Mouldit Clay को बिल्कुल प्लेन रखना चाहते हैं बिना कलर के तो आप वो भी रख सकते हैं और इस स्टेप को आप स्किप कर सकते हैं। इसमें कलर डालने के बाद मैंने इसे अच्छे से मिक्स किया है। मिक्स करने के बाद इसके अंदर थोड़ा सा पानी भी हम डालेंगे। यहाँ अगर मैं आपको प्रपोर्शन के बारे में बताऊं तो हमें लगभग एक कप के बराबर चॉक पाउडर चाहिए और उसमें आधा कप फेविकॉल ऐड होगा। बाकी कलर और बाकी चीज़ें तो आपको अंदाजे से डालनी है। इस स्टेप में आपको बस इतना ध्यान रखना है कि जो आप फेविकॉल इस्तेमाल कर रहे हैं वो फर्नीचर वाली फेविकॉल ही हो। अगर आप पेपर पेस्ट करने वाली फेविकॉल का इस्तेमाल करते हैं तो ये Mouldit Clay आपका बहुत ही जल्दी सूख भी जाएगा। फेविकॉल को डालने के बाद अब मैं ये टिश्यू पेपर का लिक्विड इसके अंदर डाल रही हूँ। इसमें से हमें पानी नहीं निकालना है, इस पानी समेत ही इन टिश्यू पेपर को इस clay में डाल देना है।
और इसे धीरे धीरे अच्छे से मिक्स करें ताकि इसके अंदर गांठें ना बने। जब इसे हम स्टार्टिंग में बनाते हैं तो पहले इसे शुरुआत में थोड़ा सा लिक्विड ही रखते हैं और धीरे धीरे बचा हुआ बाकी का चॉक पाउडर इसमें डालते हुए इसे मिक्स करते हैं। एक्चुअली इसे बिल्कुल आटे की तरह गूंदना है, यानी ना तो ये ज़्यादा टाइट होगा और ना ही ज़्यादा लूज़। इसे बिल्कुल आटे के डो की तरह तैयार करेंगे। इसके बाद इसमें लास्ट में हम डाल रहे हैं ये थोड़ा सा ऑयल। मैंने यहाँ कोकोनट ऑयल लिया है और इसकी छः से सात बूंदें इसमें ऐड की हैं। इस ऑयल को डालने के बाद ही इस clay में थोड़ी सी चिकनाहट आती है और हमारा ये Mouldit Clay एकदम परफेक्ट बनता है। अब सबसे लास्ट में और बहुत ज़रूरी बात यह है कि आपको इस clay को कम से कम भी 15 से 20 मिनट तक बहुत देर तक गूंथना है। बहुत सारे लोग इस clay को बनाते तो हैं, लेकिन उनका ये clay बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है या उसमें बहुत सारे क्रैक्स आ जाते हैं। उसके सिर्फ दो ही रीज़न हो सकते हैं। पहला तो ये कि आपने सही प्रपोर्शन में उसमें सामान ना डाला हो, और दूसरा जो बहुत ज़रूरी भी है कि आपने उसे अच्छे से मिक्स ना किया हो, उस पर मेहनत ना की हो। ज़्यादातर लोग बिना पेशेंस के जल्दबाजी में अपने इस clay को तैयार करके अपने सारे craft को भी ख़राब कर लेते हैं। तो आप इसका विशेष ध्यान दें कि आप इस clay को बहुत देर तक गूंदेंगे, उसकी वजह से आपका ये clay इतना सॉफ्ट और स्मूथ बनेगा। अब इसके मैं छोटे से डिज़ाइन बनाकर आपको दिखाऊंगी ताकि आपको पता चले कि हमारा ये Homemade Mouldit Clay कितना स्मूथ और कितना स्ट्रॉन्ग बना है। मैं सबसे पहले आपको एक स्ट्रिंग बना के दिखा रही हूँ। ज़्यादातर लिपन आर्टिस्ट अपने घर पर ही इस तरह की Mouldit Clay को बनाकर उसका इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि मार्केट से लेने पर वो काफ़ी कॉस्टली पड़ जाता है। और आज लिपन आर्टिस्ट के इस सीक्रेट फार्मूला को मैंने आपके साथ शेयर किया है। आप भी इस तरह की Mouldit Clay बनाकर अपने craft को बना सकते हैं। देखिए कितनी लंबी स्ट्रिंग हमने इसे तैयार की है। इसे मैं फोल्ड भी कर रही हूँ तो ये बीच में से बिल्कुल नहीं टूट रही, बहुत स्ट्रॉन्ग है और यही इसकी पहचान है कि हमारा ये Mouldit Clay बिल्कुल परफेक्ट बना है। आप भी इस तरह की Mouldit Clay अपने घर में तैयार कर सकते हैं। मैं इसके अलग-अलग शेप बनाकर आपको दिखा रही हूँ। मैंने इस तरह की Mouldit Clay काफ़ी बार अपने घर पर भी तैयार की है और उससे काफ़ी सारे craft भी बनाए हैं। हालांकि उन वीडियोस को मैंने आपके साथ अभी तक शेयर नहीं किया है, लेकिन इसके बाद नेक्स्ट संडे को मैं इस Mouldit Clay से आपको बहुत ही खूबसूरत craft बनाकर दिखाने वाली हूँ, तो आप उन video को ज़रूर देखिएगा। अब मैंने यहाँ पर इन ड्रॉप शेप को बनाकर ये फ्लावर की शेप भी बना ली है। इसके बाद मैं आपको एक लास्ट टेस्ट करके भी दिखा रही हूँ, जिसमें मैं बहुत ही पतली और बारीक स्ट्रिंग बनाकर आपको दिखाऊंगी ताकि आपको इस चीज़ का अंदाज़ा लग जाए कि ये clay कितनी परफेक्ट बनी है। मैं इससे बिल्कुल ही पतली स्ट्रिंग बनाकर यहाँ पर आपको दिखाऊंगी। लिपन आर्टिस्ट इसी तरह की पतली पतली स्ट्रिंग्स बनाकर और छोटे छोटे शेप बनाकर अपने आर्ट पीस में यूज़ करते हैं। अगर इस तरह की स्ट्रिंग बनाते हुए ये बीच में से टूटने लगे या जल्दी सूख जाए तो इसका मतलब आपके Mouldit Clay में ही खराबी है और उसे आपको दोबारा बनाना पड़ेगा।
अगर मैं आपको इस Homemade clay का एक फ़ायदा बताऊं तो वो एक ये भी है कि जो हम ये clay इस्तेमाल करते हैं वो हाथों पे या टेबल पे जिस भी सरफेस पे हम इसे यूज़ करते हैं वहाँ पर बिल्कुल भी चिपकती नहीं है। ये तो हो गया हमारे Homemade clay का एक और फ़ायदा। अब इसे रखना कैसे है वो आप देखिए। इसे लंबे टाइम तक अगर आप रखना चाहते हैं तो इसे पैक करने से पहले अपने हाथों में थोड़ी सी वैसलीन लगाएं और इस clay के चारों तरफ लगाकर इसे एक पॉलीथिन में डालकर रख दीजिए। इसे अच्छे से डालें और अच्छे से पॉलीथिन से पैक कर लें। इसमें बिल्कुल भी हवा नहीं जानी चाहिए। इस पॉलीथिन में पैक करने के बाद किसी भी एयर टाइट डब्बे में डालकर इसे रख दीजिए। ये clay कम से कम एक से दो महीने आराम से चलेगी अगर इसमें हवा ना लगे। तो आई होप कि आज का ये सीक्रेट Mouldit Clay फार्मूला आपको पसंद आया होगा। इसी clay का इस्तेमाल करके नेक्स्ट संडे को हम एक बहुत ही खूबसूरत craft बनाने वाले हैं, तो उस video को भी अगले संडे को ज़रूर देखिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट संडे को, तब तक के लिए कीप Crafting.